बिजी लाइफस्टाइल होने के कारण क्या आप भी रात को फुरूट्स काट कर सुभा टिफिन में ऑफिस लेकर जाते हैं। अगर हां, तो आपको ये आदत बदलने की जरूरत है। क्योंकि ऐसा करने से ना सर्फ आपके पाचन तंत्र को नुकसान होगा, बल्कि ये कई बिमारियों का कारण भी बन सकता है। तो आईए जानते हैं इससे आपकी सेहत को क्या नुकसान हो सकता है। डाइरिया का है खत्रा ज्यादा देर तक कटे हुए फलो को खाने से डाइरिया का खत्रा बढ़ जाता है। खास तोर से बरसात के मौसम में जब बातावरन में उमत ज्यादा होती है। ऐसे में इन फलो में कई तरह के बैक्टीरियास पनपने लगते हैं और फ्रूट्स पर अपनी एक परत बना लेते हैं। पोशक तत्वों की होगी कमी फलो को काट कर रखने से इन में मौझूद पोशक तत्वों में कमी हो जाती है। फलो को तुरंट काट कर खाने से जो फाइदे मिलते हैं वो उन्हें काट कर कुछ घंटों बात खाने से बहुत कम मिल पाते हैं। Food poisoning का है डर फलो को काट कर कुछ तेर बात खाने से आपको food poisoning की समस्या जहलनी पड़ सकती है। साथ ही पेट में दर्द, सूचन, एठन या जलन भी हो सकती है तो आप से फल खाते समय इन बातों का ध्यान जरूर रखे ताकि आपको फल खाने के पूरे फायदे मिल सके और ऐसी ही हेल्थ से जुड़ी अपडेट्स पाने के लिए देखते रहें इंडिया टीवी योगा